नमस्कार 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 दोस्तों, मैं Niklesh Jain Hindi ChessBase India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों अभी अभी एक मुकाबला जो है अभी अभी ख़त्म हुआ है। भारत के आर Praggnanandhaa और दो बार के FIDE कैंडिडेट चैंपियन रहे रूस के यान नेपोमनिशी के बीच मुकाबला जो है अभी अभी जो है वो समाप्त हुआ है। मैच तो ड्रॉ हुआ है लेकिन बहुत ही इंटरेस्टिंग मैच हुआ है, काफ़ी कुछ सीखने के लिए है इसमें। तो मैंने बोला कि ये मैच मैं आपको दिखा देता हूँ। बाकी राउंड अभी भी चल रहे हैं जब मैं वीडियो बना रहा हूँ। गुकेश करवाना से खेल रहे हैं, इंटरेस्टिंग पोजीशन है। फिरोज़ा खेल रहे हैं बोगदान डेनियल से, वेस्ली सो से अब्दुल सत्तरोव खेल रहे हैं और अनीश गिरी से एम वी एल मुकाबला इस समय खेल रहे हैं और अभी गेम मेरे ख्याल से चलने वाला है। तो क्या हुआ इस मैच में Praggnanandhaa के? Praggnanandhaa इस मैच में जो है वो ब्लैक पीसेस से खेल रहे थे इस मैच को और शुरुआत होती है ई फोर से। E four, E five, knight F three, knight C six, bishop B five, Ruy Lopez ओपनिंग होती है A six, bishop A four, जो मेन लाइन है नाइट एफ सिक्स। यहाँ पर कैसल करते हैं नेपोमनिशी और अब नाइट इंटू ई फोर का वेरिएशन जो है यहाँ पे खेला जाता है। डी फोर, बी फाइव, यहाँ पर बिशप बी थ्री और अब ब्लैक खेलता है डी फाइव यहाँ पे। तो अब वाइट जो है वो अपना पॉन रिकवर कर लेता है ई फाइव से। और ये जानी मानी थ्योरी है, आप लोग ने बहुत सारे मैच यहाँ पे ड्रॉ होते देखे होंगे। यहाँ पर कंटिन्यू करते हैं Praggnanandhaa बिशप ई सिक्स खेलते हैं, डी फाइव के पॉन को स्ट्रेंथन करते हैं। नाउ सी थ्री यहाँ पर आता है। सी थ्री बेसिकली आइडिया है नाइट डी टू से आने वाला है और ये जो बिशप बी थ्री पर रखा हुआ है बेसिकली जो इटालियन में हमने कई बार देखा है कि वो बिशप सी टू से मूव होकर के अल्टीमेटली इस डायगोनल पर आ जाएगा। Praggnanandhaa कंटिन्यू करते हैं bishop E seven, bishop F four, E five के पॉन को स्ट्रेंथन करते हुए वैसे भी निकालना है क्योंकि नाइट इसके बाद आने वाला है। कैसल किया यहाँ पे ब्लैक ने, Praggnanandhaa ने, और अब नेपो खेलते हैं नाइट डी फोर। तो यहाँ पे जो one of the main lines है वो क्वीन डी सेवन ही है, बिशप सी टू, और अब वो मोमेंट आता है जहाँ पर Praggnanandhaa एक नई चाल खेलते हैं, मतलब एक ऐसी चाल खेलते हैं जो इससे पहले जो है वो नई हुई है। तो इसके पहले हम देखें तो यहाँ पर जो लाइन खेली जाती है वो एक है नाइट सी फाइव खेला जाता है यहाँ पे ब्लैक की तरफ से, या कई बार जो है यहाँ पर एफ फाइव भी देखा गया है। तो ये दो चाल खेली जाती हैं, लेकिन Praggnanandhaa यहाँ पर एफ सिक्स खेलते हैं और इस वाली जो ई वाली पॉन है उसको चैलेंज करते हैं। तो मूव आता है नाइट। अब अब यहाँ पे मतलब गेम बिल्कुल नई पोजीशन पे आ गया था और बड़ी बात यह है कि Praggnanandhaa यहाँ तक जो है काफ़ी तेज खेल रहे थे। Praggnanandhaa के पास एक घंटा पचपन मिनट था, नेपो के पास एक घंटा सैंतीस मिनट था और कहीं ना कहीं यहाँ पर नेपो के ऊपर दबाव बनाने की कोशिश कर रहे थे Praggnanandhaa. अगर यही मैच 90 प्लस 30 का टाइम कंट्रोल पे होता, ये दो घंटे वाले पे है, तो आप 30 मिनट और घटा दीजिए तो इस पोजीशन पे समझ लीजिए कि कि कुछ ऐसा टाइम होता है कि एक घंटा सात मिनट बचता नेपो के पास यहाँ पे, और Praggnanandhaa के पास जो है एक घंटा पच्चीस मिनट के आसपास बचता। अब आगे क्या होता है, ये मारते हैं knight into E six, queen into E six, now pawn into F six, और यहाँ पर ब्यूटीफुल मूव आती है बिशप सी फाइव, जो कि Praggnanandhaa थोड़ा सा सोचने के बाद चल देते हैं। और यहाँ पर बिल्कुल साफ था कि कहीं ना कहीं Praggnanandhaa की कोशिश थी नेपो को प्रिपरेशन में फंसाने की। हुआ क्या आगे गेम में कि यहाँ पर इन्होंने खेला I think knight D two and then Praggnanandhaa यहाँ पे खेलते हैं बहुत ही interesting move knight into F two. ये बहुत इंटरेस्टिंग था नाइट इंटू एफ टू, क्योंकि क्योंकि आप देख सकते हो यहाँ पे कि आप रुक इंटू एफ टू तो एक्सेप्ट कर ही नहीं सकते, क्योंकि अगर आप करोगे तो bishop F two, king F two और क्वीन एफ सिक्स के बाद भले ही कंप्यूटर बोले कि पोजीशन इक्वल है, लेकिन थोड़ा तो चांसेस हैं यहाँ पर वाइट के लिए चिंता करने के। ठीक है, मैच में क्या हुआ, मैच पे नाइट एफ टू का जवाब जो है बिल्कुल जिसको बोलें कि बढ़िया कैलकुलेशन के साथ नेपो देते हैं क्वीन एच फाइव। मतलब वो बोल रहे हैं कि आपको अगर यहाँ पे लगे कि आप नाइट नाइट को हटा के चेक दे सकते हो तो दीजिए, नाइट ई फोर चेक आएगा तो किंग एच वन, और उसके बाद नाइट एफ सिक्स मैक्सिमम हो सकता है, but something like even queen G five, queen F five, even bishop F five जो है वाइट फाइन है, वाइट को कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर अगर नाइट ई फोर की जगह और भी कुछ करना चाहें यहाँ पे, जैसे मान लीजिए कि नाइट नाइट ई फोर की जगह नाइट एच थ्री जाना चाहे, नाइट एच थ्री चेक भी आप देने की कोशिश करें, तो ये जो है ये एक गलत चाल है। आफ्टर किंग एच वन अगर आप सोचो कि चलो यहाँ पर आप देख सकते हो कि अगर आप नाइट एफ फोर यहाँ पे मारने के लिए जाते हो इस पोजीशन पे, तो queen H seven check, king यहाँ पर आपका आएगा F seven and then rook into F four and ये वाइट जीत रहा है। तो आसान नहीं था, क्वीन एच फाइव बढ़िया चाल खेली नेपो ने यहाँ पर, Praggnanandhaa ने खेला रुक इंटू एफ सिक्स, लेकिन तैयारी बढ़िया थी और कोई मौका ऐसा, मतलब ये सारे गेम में बहुत ज़्यादा दिमाग लगा के नेपो को खेलना पड़ रहा था क्योंकि Praggnanandhaa की तैयारी परफेक्ट थी, लेकिन नेपो ने टाइम को यूज़ किया और कोई गलती जो है वो की नहीं यहाँ पर इस पूरे गेम में। तो नेक्स्ट मूव आती है क्वीन एच सेवन और यहाँ पर king F eight, now knight B three, ये भी बहुत ही खूबसूरत चालों में से एक थी जो कि सबसे इंपॉर्टेंट था, इस बिशप को थोड़ा सा आपको पीछे की धकेलना या या एक्सचेंज करना, क्योंकि अगर यहाँ पे मान लीजिए बिशप बी सिक्स भी खेल दिया जाए तो यहाँ पर बिशप जी फाइव आ रहा है, आप नाइट से अगर चेक दे के किंग एच वन और आप ये मारते भी हो तो एक्चुअली में ये लूजिंग हो सकता है बिकॉज आपका रुक मर रहा है और, और एक्चुअली में मेट वेट अभी कुछ हो नहीं रही है। तो इसीलिए उन्होंने सही चाल खेली, Praggnanandhaa ने रुक एफ फोर खेला एंड देन आता है knight C five, queen E three सबसे important move, otherwise even black हार भी सकता है यहाँ पर, बाकी कुछ भी चला तो हार जाओगे। तो क्वीन ई थ्री, अब यहाँ पे पर आप देख सकते हो स्मूथर्ड मेट लगा हुआ है कि अगर आप कोई गलत चाल चल दो, जैसे फॉर एग्जांपल ऐसा, तो इमीडिएटली जो है वो आपकी मेट यहाँ पे लगी हुई है, आप ये स्मूथर्ड मेट जिसको हम कहते हैं। सो तो जैसे ही क्वीन ई थ्री आया, इसके बाद नेपो ने जो है वो लगातार यहाँ पे चेक देते हुए मैच को जो है वो ड्रॉ करा लिया, क्योंकि और कोई ऑप्शन है नहीं। आप अपने राजा को और कहीं ले नहीं जा सकते, आप राजा को यहाँ ले नहीं जा सकते क्योंकि रुक ई वन जो है वो तैयार है। और इसके अलावा आप जी सिक्स वगैरह भी बीच में नहीं कर सकते किंग एफ सेवन के बाद, क्योंकि फिर बिशप जी सिक्स भी आ रहा है। तो ये फोर्स था ऑलमोस्ट Praggnanandhaa के लिए भी और एक प्रकार से नेपो के लिए भी फोर्स था। तो एक इंटरेस्टिंग मैच हुआ। अगर आपने ये मैच ना देखा हो तो ज़रूर आप आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हो, स्लो मोशन पे भी देख सकते हो। इस गेम को आप ली चेस पे जा कर के आराम से देख सकते हो, play chess पे जाके आप आराम से देख सकते हो और ख़ुद से भी एनालाइज करने की आप कोशिश कर सकते हो। तो ये थ्योरी अगर आप राय लोपेज खेलते हो तो ये थ्योरी आपके काम आ सकती है, इसको आप अपने रेपोटायर में ऐड कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगा। पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए ChessBase India. ChessBase India के लिए मैं niklesh Jain, जय हिंद दोस्तों।